अभी तक हमने दो मेथड्स डिस्कस किए। एक बेसिकली हिस्टोरिकल एक्सपीरियंस, जिसको हमने यही डिसाइड किया था कि इसको रिकमेंड नहीं करना चाहिए क्योंकि उसमें एक्यूरेसी का प्रॉब्लम आता है। अ, दूसरा टाइम स्टडीज़ थी, जिसका भी हमने सैंपल साइज़ कैलकुलेट कर, करने का तरीका डिस्कस किया। एक और तरीका है, that is predetermined time standards. अच्छा, टाइम स्टडीज़ के अंदर आप काम शुरू होने से पहले उसका स्टैंडर्ड डेवलप नहीं कर सकते, आपका वो काम होगा तो उस दौरान आप उसको डेवलप कर सकते हैं। लेकिन Predetermined Time Standards के अंदर आप जॉब्स के होने से पहले आप उसका स्टैंडर्ड डेवलप कर सकते हैं, ड्यूरिंग भी कर सकते हैं, उससे पहले भी कर सकते हैं। बेसिकली क्या है कि इस मेथड के अंदर we look at micro movements. Micro movements क्या हैं? फॉर एग्जांपल, मैं किसी चीज़ को रीच करता हूँ उसको उठाने के लिए, that is a micro movement, ठीक है। मैंने किसी चीज़ को टाइट करना है, उसका माइक्रो मूवमेंट। सो हम एक एलिमेंट को फर्दर डिवाइड कर देते हैं इनटू माइक्रो मूवमेंट्स। अब ये जो माइक्रो मूवमेंट्स हैं बेसिकली इनकी वैल्यू जो है वो हमने ऑलरेडी डिटरमिन की होती है फ्रॉम पास्ट हिस्ट्री। उसके अंदर uh, कई एक्सपेरिमेंट्स किए होंगे, उसके बेसिस के ऊपर ये डेवलप होते हैं। और ये लैब के अंदर भी away from let's say manufacturing और Production के एरिया से ये इसको डेवलप किया जाता है। अ, ये इसके चार्ट्स आर अवेलेबल, बुक्स हैं इसके अवेलेबल जिसके अंदर चार्ट्स गिवन हैं for most of the movements और uh, उसके अंदर जो लेट्स से वज़न कितना उठा रहे हैं तो उसके लिए क्या टाइम चाहिए, सो उसका सारा उन्होंने डेवलप किया हुआ है। अच्छा, इसके अंदर परफॉर्मेंस रेटिंग की भी ज़रूरत नहीं पड़ती। जैसे हमने टाइम स्टडीज़ के अंदर किया था कि ये एक वर्कर को हम स्टडी कर रहे हैं, उसमें हम उसका परफॉर्मेंस रेटिंग डिटरमिन करते हैं कि ये काम तेज़ कर रहा था, स्लो कर रहा था। इस केस के अंदर परफॉर्मेंस रेटिंग की ज़रूरत नहीं होती क्योंकि ये स्टैंडर्ड लैब वर्क के अंदर एक्चुअल डेवलप किए हुए और माइक्रो मूवमेंट के हिसाब से डेवलप किए हुए हैं, तो उसके बेसिस पर होता है। इसको हम मेथड्स टाइम मेजरमेंट भी कहते हैं, एम टी एम का यूज़ करते हैं। और जो इसके अंदर वैल्यूज़ हैं जिसको हमने हर माइक्रो मूवमेंट को असाइन की होती है टाइम के की मेजर के लिए, उसको हम कहते हैं टाइम मेजरमेंट यूनिट, TMU। तो उसके बेसिस पर होती है। एक TMU is equal to point zero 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 six minute. तो उसके बेस के ऊपर फिर हम जितने भी TMU बनेंगे उस एलिमेंट के, जब आप माइक्रो मूवमेंट्स को सम करेंगे तो उसको फिर हम मल्टीप्लाई करते हैं पॉइंट ज़ीरो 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 सिक्स से, तो वो फिर फ्रैक्शन ऑफ मिनट्स आ जाएगा या मिनट आ जाएंगे कि कितने मिनट में ये एलिमेंट हमने डेवलप किया। This is one example of MTM table. इसके अंदर अगर आप इसको देखें तो हमने कहा है कि जी ये जो वैल्यूज़ हैं ये लेस देन टू पाउंड्स की वैल्यूज़ हमने दी है। कंडीशन ऑफ गेट, गेट का मतलब है कि आप रीच कर रहे हैं किसी चीज़ को उठाने के लिए। अगर दो पाउंड से कम की चीज़ है और हम कहते हैं कि कंडीशन गेट की इजी है, तो फिर ये वैल्यूज़ आएंगी डिपेंडिंग अपॉन आपने उसको कहाँ प्लेस करना है। This is basically the distance. हम कहते हैं कि जी एट और ट्वेंटी के दरमियान है डिस्टेंस, तो उसको थर्टी फाइव का वैल्यू मिलेगी अगर हम उसकी प्लेसमेंट अप्रॉक्सीमेट जगह कर रहे हैं। कोई चीज़ आप उठा रहे हैं और उसको कहीं रख रहे हैं, तो अगर वो टाइट है कि आपने एग्जैक्ट उस जगह पर ही रखनी है तो उसकी वैल्यू बढ़ जाएगी और वो फिफ्टी फाइव पर चले जाएंगे। सो, इस तरह हम माइक्रो मूवमेंट को इन चार्ट्स के ज़रिए उनका टाइम हम सम करते हैं। जैसे मैंने कहा कि TMU हम उसके सम करते हैं और उसके बेस के ऊपर फिर हम उसका कितने सेकंड में ये एलिमेंट परफॉर्म हो जाएगा या कितने मिनट में हो जाएगा वो फिर हम इसको आ, कर लेते हैं। Let's look at an example इस केस के अंदर कि एक जनरल हॉस्पिटल है, उसके अंदर लैब टेक्नीशियन ने ट्यूब से स्पेसिमन जो है वो पोर करना है, तो उसके लिए डेवलप कर रहे हैं कि जी MTM मेथड से डेवलप करें कि जी इसका क्या स्टैंडर्ड होना चाहिए। टेक्नीशियन बेसिकली क्या है, removes the sample tube from the rack, उसने रीच करके किया, उसको अनकैप किया, ठीक है, ये एक और माइक्रो मूवमेंट की बात आ गई है। फिर सेंट्रीफ्यूज ट्यूब ली और उससे पोर किया और दोनों ट्यूब को फिर प्लेस कर दिया रैक पर। तो ये एक एलिमेंट है उसका जो कि वो पूरा ये परफॉर्म कर रहा है। तो उसके अंदर किस तरह हमने कैलकुलेशन करनी है, आ, इसके अंदर एक एग्जाम्पल के तौर पर आ, जो गेट के हम कह रहे हैं कि उसने रीच करके वो, वो लिया ट्यूब उसकी रैक से उठाई है, तो उसका क्या वैल्यूज़ होंगी। तो हम ये कह रहे हैं कि इसके अंदर weight is less than two pounds.
Condition of get is easy, it's easily reachable, कोई मसला नहीं है। प्लेस एक्यूरेसी इज अप्रॉक्सीमेट, कोई वो टाइट उसमें नहीं आपने सेट करना। और डिस्टेंस जो है वो आठ से बीस इंचेस के दरमियान डिस्टेंस है। तो इनकी सबकी वैल्यूज़ गिवन है चार्ट के अंदर। अब इसके बेस के ऊपर अगर हम ये एग्जांपल सॉल्व करें तो हम ये कह रहे हैं कि जो रैक से ट्यूब ले रहे हैं तो वो 35 टाइम मेजरमेंट यूनिट्स यूज़ होंगे, ये वो चार्ट के अंदर गिवन है। इसी तरह फिर स्टॉपर 35, क्योंकि ये भी गेट इजी होगा, अप्रोक्सीमेट होगा and so on. Get centrifuge tube place at sample table, it takes 45, क्योंकि उसने थोड़े सा ज़्यादा एक्यूरेसी चाहिए। पोर करने का है, सैंपल पोर किया स्पेसिमन तो उसका T M U eighty three chart से निकाला और फिर ट्यूब्स, दोनों ट्यूब्स को रैक पर डाल दिया तो उसका जो वो निकाला है that is T M U of forty. तो टोटल टी एम यू इसको कंडक्ट करने का 238 बना है। अब जैसे मैंने कहा था कि एक T M U is equivalent to point zero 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 six minutes, तो उससे अगर हम मल्टीप्लाई करें 238 को तो हमारे पास 0.14 मिनट आ रहे हैं कि इस एलिमेंट को परफॉर्म करने के लिए 0.14 मिनट्स या it is equal to 8.6 seconds, तो 8.6 सेकेंड्स लगने चाहिए ये चीज़ परफॉर्म करने के लिए। तो ये Predetermined Time Standards है, it is a good method क्योंकि इसके अंदर बायसनेस नहीं है, इसके अंदर आपको वो डिटरमिन नहीं करना पड़ता कि जी इसका परफॉर्मेंस रेटिंग क्या है। ये आप जॉब के परफॉर्मेंस से पहले ही आप ये कैलकुलेशंस कर कर डिटरमिन कर सकते हैं कि इसका स्टैंडर्ड टाइम क्या होगा। आपने नॉर्मल टाइम कैलकुलेट किया, उसके अंदर आपने फिर उसके अंदर अलाउंसेस इंक्लूड किए, तो उससे आपका स्टैंडर्ड टाइम बन गया। तो this is a very good method जिसको यूज़ कर कर हम स्टैंडर्ड टाइम्स डेवलप कर सकते हैं फॉर डिफरेंट जॉब्स।